जी नमस्कार, राधे राधे, जय श्री कृष्णा। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि सारे लोग अच्छे होंगे। तो स्वागत है आप सभी का maths by Jai sir YouTube channel पर, और सबका मैं दिल से स्वागत करता हूं। और ये जो परिवार है वो 2000 सब्सक्राइबर का हो चुका है और उम्मीद है आप इस परिवार को और बड़ा करेंगे, ठीक है। और आपका जो समर्थन, साथ, सपोर्ट और जो प्यार मिल रहा है उसके लिए बहुत दिल से आप सभी का धन्यवाद। तो हम बात कर रहे थे कि कौन से टॉपिक की, compound_interest की, चक्रवृद्धि ब्याज की। तो आप इस चैनल से बिल्कुल निराश नहीं लौटेंगे। वो किसी भी टाइप का क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाएगा आने वाले एग्जाम में, या आप कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, अगर आप इस चैनल से तैयारी कर रहे हो तो हर टाइप के क्वेश्चन को कर लोगे। चलिए, अभी तक मैं पाँच लेक्चर compound_interest के ले चुका हूँ, शायद ये छठवां लेक्चर है। एक बार थोड़ा सा प्ले लिस्ट में जाकर आप चेक कर लीजिएगा। आज हम जो पढ़ने जा रहे हैं, जैसा कि मैं आपको पढ़ाने से पहले बताता हूं कि आज हम क्या पढ़ने जा रहे हैं, तो आज भी मैं क्लास में आपको बताऊंगा कि हम पहले क्या पढ़ने जा रहे हैं। तो आज हम पढ़ने जा रहे हैं question based on effective rate of interest, प्रभावी वार्षिक दर पर आधारित प्रश्न। अब ये क्या होता है, तो ये जो है एक तरफ तो आपसे बोलेगा कि ईयरली जो रेट ऑफ इंटरेस्ट बन रहा है वो, और फिर आपसे कह सकता है उस पर प्रभाव डालेगा, प्रभाव मतलब उसको इफेक्ट करेगा, कहेगा कि हाफ ईयरली अगर कैलकुलेट किया जाता है यही रेट ऑफ इंटरेस्ट, तब टोटल कितना इंटरेस्ट बनता, टोटल रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना बनता या इंटरेस्ट कितना बनता, इस टाइप के भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। चलिए तो क्वेश्चन लेते हैं। तो कुछ क्वेश्चन ये जो है SSCCPO 2022 में पूछा गया। क्वेश्चन करा the effective annual rate of interest corresponding to a nominal rate of interest six percent per annum payable half yearly is. अर्धवार्षिक देय छः प्रतिवर्ष की संगत दर के अनुसार ब्याज की प्रभावी वार्षिक दर है। अब देखो समझिएगा क्वेश्चन हमसे पूछना क्या चाह रहा है वो समझो। हमें भाई ईयरली जो इंटरेस्ट है, ईयरली जो इंटरेस्ट है, ईयरली जो इंटरेस्ट है, यानी अगर आप ईयरली अगर आप देखते, ईयरली अगर इंटरेस्ट कैलकुलेट करते, ईयरली जो रेट ऑफ इंटरेस्ट दिया गया वो ट्वेल्व परसेंट, यानी ईयरली जब लोगे तो ट्वेल्व परसेंट मिलेगा, ठीक है। रेट ऑफ इंटरेस्ट दे रखा ट्वेल्व परसेंट पर एनम। अब क्वेश्चन ये कह रहा है कि अगर ईयरली कैलकुलेट ना किया जाए, अगर हाफ ईयरली इसको कैलकुलेट किया जाए तो फिर कुल कितना ब्याज बनेगा और कितने समय में, एक साल के अंदर, ठीक है। तो मैंने आपको ये बात पिछली क्लास में बताई थी। वैसे देखा जाए तो ये पिछली क्वेश्चन, पिछली क्लासों पर ही डिपेंड क्वेश्चन है, बस उसी चीज़ को थोड़ा सा अलग अंदाज में या अलग तरीके से आपसे पूछा जा रहा है। चलिए आप मुझे बताओ, हमसे ये कह रहा है कि अगर हाफ ईयरली कैलकुलेट किया जाता था तब टोटल कितना ब्याज मिलता, ठीक है, तब हमें कुल कितना ब्याज मिलता। मैंने बारह परसेंट गलत लिख लिया, यहाँ पर सिक्स परसेंट है।
ठीक है, कितना सिक्स परसेंट है, छः परसेंट है। ब्याज की जो दर है ईयरली वो कितना सिक्स परसेंट है। अगर आप हाफ ईयरली कैलकुलेट करते तो हाफ ईयरली मतलब ईयर का कौन सा हिस्सा, भाई अर्धवार्षिक का मतलब क्या है कि वर्ष का आधा हिस्सा, हाफ ईयरली का मतलब कि ईयर का कौन सा हिस्सा, एक बट्टे दो। ठीक है, तो मैंने आपको बताया था कि अगर पर एनम सिक्स परसेंट मिल रहा है तो सिक्स परसेंट का हाफ कर दो तो कितना, थ्री परसेंट जो इंटरेस्ट मिलेगा वो पर सिक्स मंथ पर मिलेगा। पर कितने मंथ पर मिलेगा, पर सिक्स मंथ पर मिलेगा। ये बात हम पिछली क्लासों में भी समझ चुके हैं। ठीक है, चलिए अब आपसे कह रहा है कि इफेक्ट क्या पड़ता, इंटरेस्ट कितना परसेंट बनता। तो देखो जो प्रिंसिपल होता है वो तो यहाँ पर लिखते ही हो आप। अब रेट ऑफ इंटरेस्ट जो वो छः परसेंट की बजाय आपको तीन परसेंट से कैलकुलेट करना है, यानी तीस परसेंट से कैलकुलेट करने के बाद एक साल का आपको इंटरेस्ट बताना है। तो जैसे ही आप तीन परसेंट लोगे इस प्रिंसिपल का, इस प्रिंसिपल का तीन परसेंट इंटरेस्ट लोगे तो पहले सिक्स मंथ के लिए इंटरेस्ट आएगा, पहले छः महीने के लिए इंटरेस्ट आएगा। पर हमें टाइम कितना पूरा करना है, एक वर्ष के लिए बात हो रही है, तो अगले छः महीने के लिए आप इस प्रिंसिपल पर भी ब्याज लोगे और इस पर भी ब्याज लोगे, तो दो लाइन खींचोगे तो अगला सिक्स मंथ। ठीक है, चलिए, पर कैलकुलेट किससे करना है, तीन परसेंट से, तीन परसेंट से ब्याज लेना है। तो इस प्रिंसिपल का तीन परसेंट जो भी होता उसको यहाँ पर लिखते आप। ठीक है, फिर से आप इस पर इंटरेस्ट लेते, इस पर इंटरेस्ट लेते, आपको पता है ये दोनों सेम आते हैं, तो यहाँ पर भी थ्री परसेंट होता है, ये किसका, प्रिंसिपल का। पर यहाँ पर जब लेते हो आप ब्याज तो इस तीन का तीन परसेंट लेते, तो तीन परसेंट का तीन परसेंट कितना होगा, तो तीन में तीन से मल्टीप्लाई कर दो, तीन परसेंट में तीन से मल्टीप्लाई कर दो और डिवाइड दे दो सौ से, तो कितना आएगा, पॉइंट जीरो नाइन परसेंट। तो यहाँ पर कितना आता, point point zero nine percent, point zero nine percent या दशमलव जीरो नाइन परसेंट आता। अब यही आपका इफेक्टिव रेट ऑफ इंटरेस्ट है, इसको कैलकुलेट कर लो, तीन और तीन कितना, छः और पॉइंट जीरो नाइन, तो effective annual rate of interest कितना बना आपका, सिक्स पॉइंट जीरो नाइन। कहने का मतलब ये है, कहने का मतलब ये कि अगर आप ईयरली कैलकुलेट करते तो मात्र आपको छः परसेंट ब्याज मिलता, अगर सिक्स परसेंट ईयरली कैलकुलेट होता तो मात्र सिक्स परसेंट इंटरेस्ट मिलता। पर अगर आप हाफ ईयरली कैलकुलेट करोगे तो ध्यान रखिएगा इंटरेस्ट फिर ज़्यादा मिलता है, तो सिक्स पॉइंट जीरो नाइन परसेंट यानी छः परसेंट ज़्यादा ज़्यादा आया, तो point zero nine percent interest ज़्यादा मिला। ठीक है, तो effective annual rate of interest कितना बनेगा आपका, सिक्स पॉइंट जीरो नाइन परसेंट। उम्मीद है ये बातें आपको समझ में आई होंगी। ठीक है, चलिए, तो इस पर क्वेश्चन इस प्रकार से पूछ लेता है, तो आप डायरेक्ट देख सकते हो तीन परसेंट यहाँ पर, तीन परसेंट और तीन परसेंट का तीन परसेंट यहाँ पर। चलिए, तो ये सीपीओ में पूछा हुआ क्वेश्चन था, ऐसा ही क्वेश्चन एसएससी सीजीएल में भी पूछा गया दो हज़ार बाईस में। चलो इसको भी बनाते हैं। और बताइए जीवन कैसा चल रहा है।
कोई कष्ट हो, कोई परेशानी हो, मन में हलचल, दुख दर्द गम हो तो बताइए। क्वेश्चन कर रहा था effective annual rate of interest corresponding to nominal rate of 12% per annum payable half yearly. अर्धवार्षिक देय से बारह प्रतिवर्ष की नाम मात्र दर के अनुरूप ब्याज की प्रभावी वार्षिक दर है, यानी प्रभावी जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो हमें बताना है। तो अब देखो मैं इतना सब लिखूंगा नहीं, डायरेक्ट बनाते हैं। हमारे पास प्रिंसिपल है नहीं और ना हमें प्रिंसिपल की जरूरत है अगर इफेक्टिव रेट ऑफ इंटरेस्ट पूछा जा रहा है। तो हाफ ईयरली अगर कैलकुलेट करोगे, वर्ष में बारह परसेंट मिल रहा है तो हाफ ईयरली कितना मिलता है, छः परसेंट। भाई अगर साल में बारह परसेंट ब्याज मिलता है तो छः महीने में तो बारह परसेंट का आधा मात्र सिक्स परसेंट इंटरेस्ट मिलता, तो छः परसेंट इंटरेस्ट लेते, ठीक है। तो प्रिंसिपल का छः परसेंट, इस प्रिंसिपल का छः परसेंट इंटरेस्ट यहाँ पर लिखा जाता, ठीक है। फिर आपको पता है यहाँ पर भी कितना आता है, छः परसेंट आता है। अब इस सिक्स का सिक्स परसेंट अगर निकालोगे तो जीरो पॉइंट थ्री सिक्स परसेंट आएगा, जीरो दशमलव तीन छः परसेंट आएगा। और यही आपका इफेक्टिव रेट ऑफ इंटरेस्ट है। कैलकुलेट कर लो, छः और छः कितना, बारह, तो twelve point three six percent is the effective rate of interest. अगर ईयरली कैलकुलेट करोगे तो मात्र बारह परसेंट ब्याज मिलता, पर अगर बारह परसेंट को हाफ ईयरली कैलकुलेट किया जाएगा तो फिर twelve point three six percent interest मिलेगा, ठीक है। तो this is the answer option number C. उम्मीद है ये बात आपको समझ में आई होगी। चलिए ठीक है, तो इस प्रकार का अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आप बना लोगे। और ये जो क्वेश्चन है वो मैं आपको होमवर्क में दूंगा, ठीक है। तो ये आपके लिए होमवर्क रहेगा। और पिछली क्लास में मैं देख रहा था कमेंट बॉक्स में पिछले क्लास के क्वेश्चनों के आपने आंसर दिए और सभी लोगों ने ठीक किया है, ठीक है। तो इसलिए उनको बताने की जरूरत है नहीं, सब लोगों ने जो आंसर दिए तो मैं चेक कर रहा था, सबके ठीक है, ठीक है। चलिए, तो यहाँ तक किसी को कोई कष्ट या परेशानी, मन में हलचल, दुख दर्द गम नहीं होना चाहिए। अगर इफेक्टिव रेट ऑफ इंटरेस्ट पूछ लिया जाएगा तो आप बता दोगे। ये एमटीएस में भी आया हुआ ऐसा क्वेश्चन है, दो हज़ार उन्नीस में आया है। चलो इसको भी मैं बता देता हूँ। यहाँ पर रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है, प्रिंसिपल हमें पता नहीं है। हाफ ईयरली अगर कैलकुलेट करना है तो दस परसेंट ना प्रतिवर्ष है, टेन परसेंट हर साल मिल रहा है, तो दस परसेंट का आधा हर छः महीने पर कैलकुलेट करना है, हाफ ईयरली कैलकुलेट करना है तो पाँच परसेंट ब्याज मिलता। कितना परसेंट इंटरेस्ट मिलता, फाइव परसेंट। बात की गहराई को समझ पा रहे हो? चलो और बताइए, तो पाँच परसेंट से ब्याज लेते तो इस प्रिंसिपल का पाँच परसेंट यहाँ पर लिखते, फिर दोनों पर इस प्रिंसिपल का पाँच परसेंट, फिर से पाँच परसेंट आता। ध्यान रखिएगा ये जो फाइव परसेंट वो किसका, प्रिंसिपल का, ये भी फाइव परसेंट किसका, प्रिंसिपल का है। अब इसका फाइव परसेंट लेकर यहाँ पर लिखोगे तो ये कितना आएगा, जीरो पॉइंट टू फाइव परसेंट, ठीक है। निकाल लोगे पाँच का पाँच परसेंट, पाँच में पाँच से मल्टीप्लाई करना, सौ से डिवाइड दोगे तो जीरो दशमलव दो पाँच परसेंट आया। अब इसको टोटल कर लो भाई, ये ten point two five percent is the effective एनुअल रेट ऑफ इंटरेस्ट। तो आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी, दस दशमलव दो पाँच प्रतिशत। चलिए अब कुछ और क्वेश्चन भी करवा देता हूँ, मतलब एक और मेथड, मतलब एक और कंसेप्ट उठा लेते हैं हम, ठीक है। कुछ रेट ऑफ इंटरेस्ट में मैं देख रहा था जो मुझे लगता है कि आने वाले टाइम पर क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं, ठीक है। अभी मैं ऐसे क्वेश्चन किसी एग्जाम में तो नहीं देख रहा हूँ, पर आने वाले टाइम पर क्वेश्चन इस पर पूछे जाएंगे। चलिए क्वेश्चन कह रहा है at what rate percent per annum of compound interest the ratio of simple interest and compound interest for two year will be twenty five ratio twenty six. किस चक्रवर्ती वार्षिक ब्याज की दर से चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अनुपात दो वर्षों में पच्चीस अनुपात छब्बीस हो जाएगा। क्वेश्चन ये कह रहा है कि दो वर्षों में कौन से रेट ऑफ इंटरेस्ट से simple interest और compound interest का जो अनुपात है वो पच्चीस अनुपात छब्बीस होना चाहिए। कितना होना चाहिए? पच्चीस अनुपात छब्बीस होना चाहिए, है ना। चलिए तो समझिएगा, तो अब एक बात समझिएगा, यहाँ पर प्रिंसिपल लेते हैं हम, ठीक है। रेट ऑफ इंटरेस्ट हमें पता नहीं है, तो दो साल के लिए हम ये टेबल तैयार करते हैं। तो ये वाला जो होता है, ये पहली लाइन में जो चलता है ये क्या होता है आपका simple interest होता है, यही साधारण ब्याज होता है। और पूरा क्या होता है आपका compound interest होता है। ये जो पूरा होता है ये आपका क्या होता है compound interest होता है। This is the compound interest, ठीक है। तो simple interest जो है वो दो साल का रेशियो के अकॉर्डिंग 25 यूनिट है, पर आपको पता है simple interest तो दोनों जगह समान आता है, तो 25 का आधा कर दो, 12.5% तो देखो यहाँ पर आएगा, ठीक है, सॉरी 12.5% नहीं 12.5 ही आएगा, और यहाँ पर भी कितना आएगा 12.5, क्योंकि simple interest सेम चलता है। और compound interest जो है वो 26 है, तो यहाँ पर कितना आएगा 1। मेरी बात को ध्यान समझिएगा, दो साल का जो simple interest है, टू ईयर का simple interest और टू ईयर का ही क्या compound interest जो है वो 25 अनुपात कितना है 26 है, ठीक है। तो तीनों को मिलाकर दो साल का compound interest बनता है, आपको ये बात पता है, ठीक है। ये टू ईयर का simple interest है और पूरा जो सर्किल में है ये सीआई होता है कितने ईयर का, टू ईयर का, ये बात आपको पता है। तो तीनों को मिलाकर देखो 26 हो रहा है compound interest, और पहली दोनों लाइन को मिलाकर 25 हो रहा है, ठीक है। अब ये बात मैं आपको बता चुका हूं कि इस 12.5 पर वन ईयर में कितना इंटरेस्ट मिल रहा होगा, वन मिल रहा होगा। अब ये जो है वो अमाउंट की तरह वर्क करने लगेगा। 12.5 पर 12.5 पर एक यूनिट ब्याज मिल रहा होगा एक वर्ष के बाद। अगर आपके पास प्रिंसिपल और एक साल का ब्याज है, परसेंट में चेंज करने के लिए सौ का मल्टीप्लाई कर दो तो आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट डायरेक्ट निकल के आता है। तो पॉइंट हटाओगे, एक जीरो बढ़ा लोगे, एक सौ पच्चीस से काटो तो ये कितनी बार कटेगा, आठ बार। तो ब्याज की जो दर है वो कितनी होती, आठ परसेंट होती, आठ परसेंट से ऐसा होता, ठीक है। तो रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना होना चाहिए था, आठ परसेंट, तो आंसर जाएगा नन नन, ठीक है। उम्मीद है ये बात आप समझ गए होंगे। चलिए और भी क्वेश्चन देखते हैं ऐसे, आइए। जैसे क्वेश्चन है, क्वेश्चन कह रहा है at what rate percent per annum at compound interest the ratio between simple and compound interest for two year will be forty ratio forty one. किस चक्रवृद्धि ब्याज की दर से चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अनुपात दो वर्षों में चालीस अनुपात इकतालीस हो जाएगा, ठीक है। अब मेरी बात को ध्यान समझेगा। चलो देखो, प्रिंसिपल हमें पता नहीं है, दो साल के लिए जो टेबल तैयार करते हैं वो हम ये करते हैं, यहाँ पर रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है जो भी होता है। आपको पता है ये जो पहली लाइन है ये किसकी है, simple interest की है, और ये जो तीनों लाइन है ये मिलाकर किसकी है, compound interest की। तो simple interest जो दो साल का दे रखा है वो कितना दे रखा है, चालीस, ठीक है। simple interest जो है वो टू ईयर का फोर्टी है, तो simple interest तो बराबर बराबर आएगा। यहाँ पर कितना होना चाहिए, ट्वेंटी, यहाँ पर ट्वेंटी, दो साल का चालीस है ना, तो एक साल का कितना होगा, बीस यूनिट होगा, ठीक है। रेशियो में जो दे रखा है उसी के अकॉर्डिंग, और तीनों को मिलाकर compound interest बनता है, तो यहाँ पर कितना आएगा, एक आएगा, तभी तो फोर्टी वन होगा। चलिए अब आप देख लो इस ट्वेंटी पर कितना इंटरेस्ट मिलता होगा, वन। तो ट्वेंटी पर अगर वन इंटरेस्ट मिलता है परसेंट में चेंज करने के लिए सौ का मल्टीप्लाई कर दो, तो यही आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट बनेगा। बीस से काटो इसको, सौ को कितना, पाँच परसेंट, तो पाँच परसेंट से ऐसा होता, पाँच परसेंट से ये रेशियो तैयार होता। उम्मीद है ये बात आपको समझ में आई होगी, ठीक है। इसमें रेशियो कुछ अलग तरीके से भी दिया जा सकता है, हर बार simple interest और compound interest का आपको रेशियो नहीं देगा। जैसे ये क्वेश्चन और अच्छा है, क्वेश्चन कह रहा है at what rate percent per annum of compound interest the ratio of compound interest and difference between simple interest and compound interest for two year will be eleven ratio one. किस चक्रवृद्धि ब्याज की दर से चक्रवृद्धि ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज के अंतर का अनुपात दो वर्षों में ग्यारह अनुपात एक होगा। यानी क्वेश्चन इस बार जो दिया है आपको, रेशियो जो दिया है वो थोड़ा सा अलग अंदाज से दिया है। सी आई सी आई कितने का साल का लेना आपको, दो साल का, यानी दो साल का सी आई होना चाहिए। और सी आई और एस आई का जो अंतर है वो भी दो साल का होना चाहिए। यानी एक तरफ तो सी आई है सिर्फ, और एक तरफ सी आई और एस आई का अंतर है दो साल का। इनका जो अनुपात दे रखा है वो दे रखा है ग्यारह अनुपात एक, इलेवन रेशियो वन दे रखा है, ठीक है। ये क्वेश्चन है हमारा। चलो दो साल की बात हो रही है तो हम टेबल तैयार करते हैं। प्रिंसिपल होता है, रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है, और दो साल के लिए कुछ टेबल हम ये बनाते हैं। तो हमें ये बात पता है कि पूरा तीनों को मिलाकर ग्यारह होना चाहिए, क्योंकि compound interest तो इन तीनों को मिलाकर बनता है, ये बात तो आपको पता है। चलिए अब मुझे बताओ compound_interest कितना 11 है और डिफरेंस कितना है 1। तो दो साल का जो डिफरेंस होता है क्या वो ये वाला होता है? तो आप कहोगे हाँ। तो ये कितना बता रखा है एक। अगर ये तीनों मिलाकर दस हैं, तीनों मिलाकर सॉरी अगर ये ग्यारह हैं, तो अगर एक यहाँ पर आ गया तो ये जो दो दस यूनिट है वो simple interest रहा होगा। अगर दस यूनिट simple interest है तो पाँच यूनिट एक वर्ष में रहा होगा और दूसरे वर्ष में भी पाँच यूनिट रहा होगा। अब देखो तीनों को मिलाकर compound_interest ग्यारह बन रहा है और डिफरेंस सी आई और एस आई का कितना बन रहा है वन। ठीक है, तो फिर से वही कहानी, इस पाँच पर एक साल के अंदर कितना इंटरेस्ट मिलता होगा वन, तो पाँच पर एक इंटरेस्ट मिला, परसेंट में चेंज करने के लिए सौ का मल्टीप्लाई कर, ये आपका क्या बनेगा रेट ऑफ पाँच से अगर इसको काटोगे कितनी बार कटेगा ट्वेंटी, तो ब्याज की जो दर होगी वो कितनी होगी बीस परसेंट। इसका भी आंसर क्या जाएगा नन। ठीक है, तो यहाँ तक किसी को कोई कष्ट या परेशानी, मन में हलचल, दुख दर्द गम नहीं होना चाहिए। और बताइए जीवन कैसे चल रहा है? तो यहाँ तक किसी को कोई कष्ट परेशानी, मन में हलचल, दुख दर्द गम नहीं आना चाहिए। तो डायरेक्ट जो रेशियो दे रखा है आप उसी से जा सकते हैं। और बेहतरीन क्वेश्चन उठाते हैं। ठीक है, थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ मैं इसको। चलिए क्वेश्चन कह रहा person lent out a certain sum on simple interest and the same sum on compound interest at certain rate of interest per annum. He noticed that ratio between the difference of compound interest and simple interest of 3 year and that of 2 year is 25 ratio 8. The rate of simple interest per annum is. एक व्यक्ति एक धनराशि साधारण ब्याज पर उधार देता है, वही धनराशि चक्रवृद्धि ब्याज पर एक निश्चित ब्याज की दर से उधार देता है। वह पाता है कि चक्रवृद्धि ब्याज तथा साधारण ब्याज का तीन और दो सालों के अंतर का अनुपात पच्चीस अनुपात आठ है, तो ब्याज की दर ज्ञात करें। पहले मैं ये कहूंगा वीडियो को पॉज करो और अपनी तरफ से इस क्वेश्चन को लगाने का प्रयास करो। बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। चलिए थोड़ी सी मैं आपकी मदद करता हूं। क्वेश्चन हमसे पूछ, क्वेश्चन ने हमें डाटा क्या दे रखा है, क्वेश्चन ने हमें जो डाटा दे रखा है वो ये दे रखा है, ध्यान समझिएगा। हमें सी आई और एस आई कितने साल का, तीन साल का, और सी आई और एस आई का अंतर दो साल का, यानी एक तरफ हमें सी आई और एस आई तीन साल का अंतर लेना है, यानी डिफरेंस सी आई और एस आई का तीन साल का और डिफरेंस ही सी आई और एस आई का दो साल का, इनका अनुपात पच्चीस अनुपात दे पच्चीस अनुपात आठ दे रखा है। क्वेश्चन हमसे ये कहना चाह रहा है कि कोई प्रिंसिपल है, उस प्रिंसिपल पे किसी भी रेट ऑफ इंटरेस्ट से तीन साल का सी आई और एस आई का अंतर लो और सेम प्रिंसिपल पे उसी रेट ऑफ इंटरेस्ट से सी आई और एस आई का दो साल का अंतर लो, तो उनमें पच्चीस और आठ का अनुपात बनता है, उनमें ट्वेंटी फाइव रेशियो कितना बनता है, एट बनता है। तो क्वेश्चन ये कहता है, कह रहा है कि रेट ऑफ इंटरेस्ट बता दो। तो तीन साल की बात हो रही है और दो साल की बात हो रही है, तो तीन साल तक का हम बनाते हैं। तीन साल की जो टेबल होगी, प्रिंसिपल होगा, रेट ऑफ इंटरेस्ट पता नहीं है, एक लाइन यहाँ पर, ये दो साल तक का हो गया, दो साल तक की टेबल हो गई। तीन साल के लिए सब पर इंटरेस्ट लोगे, एक दो तीन चार।
कितनी लाइन आएंगी? चार। ठीक है, चलिए तो आप मुझे बताओ सीआई और एसआई का दो साल का जो अंतर है वो कौन सा होगा? ये वाला होगा क्या? आप कहोगे हाँ, यही सीआई और एसआई का टू ईयर का अंतर है। ये कितने साल का अंतर है? दो वर्षों का। ठीक है, टू ईयर का अंतर है। और ये दे कितना रखा है? आठ। तो क्या मैं यहाँ पर आठ लिख दूं? आठ यूनिट दे रखा है, तो आप कहोगे बिल्कुल आठ आएगा। अगर आपने इस टेबल को ध्यान से पढ़ा है, अगर आप क्वेश्चन लगातार लगा रहे हैं, तो आपको पता है ये वाला अमाउंट, ये वाला अमाउंट, ये वाला अमाउंट बराबर आता है, ये तीनों बराबर आते हैं। ठीक है, अच्छा अब क्वेश्चन मुझसे ये कह रहा है कि सीआई और एसआई का तीन साल का अंतर, तो सीआई और एसआई का तीन साल का अंतर कौन सा बनेगा भाई? यही वाला बनेगा। चलो मैं इसको अलग कलर से कर देता हूँ, येलो से। भाई तीन साल का जो अंतर होगा सीआई और एसआई का, डिफरेंस जो होगा सीआई और एसआई का, क्या यही होगा? तो आप कहोगे हाँ। और ये पूरा कितना होना चाहिए सीआई और एसआई का अंतर? ये होना चाहिए आपका पच्चीस यूनिट होना चाहिए। आप मुझे बताओ ये तीनों एक जैसे आते हैं, तो आठ यहाँ पर आएगा, आठ यहाँ पर आएगा, और आठ और आठ और आठ चौबीस हो गए, तो ये चारों मिलाकर पच्चीस होनी चाहिए। तो यहाँ के लिए कितना बचा? वन। ठीक है, अब आप देखो सीआई और एसआई का दो साल का अंतर कितना हो गया? आठ यूनिट। और सीआई और एसआई का, सीआई और एसआई का तीन साल का अंतर कितना हो गया? पच्चीस यूनिट। आठ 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 और एक कितना? ट्वेंटी फाइव हो गया। तो अब फिर से वही कहानी, इस आठ पर कितना इंटरेस्ट मिल रहा होगा? एक। इस आठ यूनिट पर कितना ब्याज मिल रहा होगा? एक ब्याज मिल रहा होगा। तो आपको पता है आठ यूनिट जो है वो प्रिंसिपल की तरह वर्क करेगा। परसेंट में चेंज करने के लिए सौ का मल्टीप्लाई, चार से काटेंगे दो बार, चार से काटेंगे पच्चीस, पच्चीस में अगर दो से डिवाइड दोगे तो कितना आएगा? ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट। तो ब्याज की जो दर रहती वो बारह दशमलव पाँच परसेंट होती। चलिए, तो option number D is the right answer. ठीक है, तो क्वेश्चन कैसा भी पूछा जाए उम्मीद है आप बना लोगे, किसी भी तरीके से पूछा जा सकता है, बस आपको डाटा फिल करने की ज़रूरत है। ठीक है, चलिए, तो यहाँ तक किसी को कोई कष्ट या परेशानी, मन में हलचल, दुख दर्द गम नहीं आना चाहिए। ठीक है, चलिए, ये जो क्वेश्चन है ये भी सेम क्वेश्चन है, ये भी सेम क्वेश्चन है। ठीक है, ऐसा ही इसी प्रकार का क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन कह रहा है Suresh lent out of certain sum on simple interest and the same sum on CI at certain rate percent per annum. He notice that the ratio between difference of CI and SI for three year and two year is thirteen ratio four respectively. The rate of interest is. Suresh एक निश्चित धनराशि एक निश्चित साधारण ब्याज की दर से तथा वही धनराशि समान दर पर चक्रवृद्धि ब्याज की दर से रूप ऋण देता है। वह देखता है कि तीन साल के लिए चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर तथा दो साल के लिए चक्रवृद्धि ब्याज और साल ब्याज का अंतर का अनुपात तेरह अनुपात चार है, तो ब्याज की दर ज्ञात करें। यानी कहानी अभी भी वैसी बन रही है। सी आई और एस आई का अंतर लेना है आपको कितने समय के लिए, थ्री ईयर के लिए, तीन वर्षों के लिए, ठीक है। और सी आई और एस आई का जो अंतर है वो कितने साल के लिए, दो साल के लिए, टू ईयर के लिए, ठीक है। चलिए, यहाँ पर हमें रेट ऑफ इंटरेस्ट नहीं पता है, तो हम तीन साल तक के लिए पहले टेबल बनाएंगे। तीन साल तक के लिए हम क्या बनाएंगे, टेबल बनाएंगे। चलो बनाते हैं। आपको पता है सी आई और एस आई का जो अंतर है दो साल का वो ये वाला है, ये दो साल का अंतर होता है सी आई और एस आई का। और बताइए, ज़िंदगी में कोई कष्ट हो, कोई परेशानी हो, मन में हलचल, दुख दर्द गम हो तो बताइए। चलो पहले ये देख लो कि तीन साल का जो है वो तेरह यूनिट दे रखा है और ये कितना है, चार यूनिट। इनका जो रेशियो मुझे दे रखा था थर्टीन रेशियो फोर दे रखा था। तो दो साल का जो है सी आई और एस आई का अंतर वो कितना, चार, चार यूनिट यहाँ पर आएगा। अगर ये चार हुआ तो चार यहाँ पर हो जाएगा, चार यहाँ पर हो जाएगा, तो कितना हो गया ये बारह। पर तीन साल का अंतर देखोगे तो इन चारों लाइनों को मिलाकर बनता है सी आई और एस आई का अंतर। बात की गहराई को समझ पा रहे हो? चलो तो यहाँ पर कितना आएगा, एक आता भाई, तभी तो ये थर्टीन होगा। तो चार पर कितना इंटरेस्ट मिल रहा होगा, एक, और परसेंट में चेंज करने के लिए सौ का मल्टीप्लाई, चार से काटो कितना, ट्वेंटी फाइव, पच्चीस परसेंट। तो ब्याज की जो दर आती है वो पच्चीस परसेंट आती है, ठीक है। तो एक तरीके से देखा जाए तो रेट ऑफ इंटरेस्ट आप पूरी तरह से सीख चुके हो। मेरी पिछली क्लास को भी देखिएगा, उसमें भी मैंने रेट ऑफ इंटरेस्ट निकालने का तरीका बताया, उसमें भी बहुत सारे केस समझाए। ये कुछ रेशियो वाले और effective annual rate of interest मुझे समझाना था, तो वो आज की क्लास में हमने फिनिश कर दिया, ठीक है। बाद बाकी अगर आप मुझे इंस्टाग्राम या फेसबुक पर फॉलो करना चाहते हो तो इसका लिंक चैनल पे भी है, अबाउट में जाकर आप देख वहाँ से जुड़ सकते हैं उससे डायरेक्ट, या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, यानी आपको वीडियो के नीचे उनका लिंक मिल जाएगा, ठीक है। बाद बाकी आपको टेलीग्राम चैनल पर इसकी पीडीएफ भी मिल जाएंगी, या मैं लिंक नीचे भी दे दूंगा वीडियो के। चलिए, तो हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और इसी तरीके से पढ़ते रहिए। सभी एक साथ बोलेंगे, पंद्रह अगस्त आने वाला है, जय भारत।